कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Yogendra Sahu classes first rank को और करें अपने सी जी व्यापम सी जी पी एस सी का सपना साकार। Download the app now.
नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि सीजी व्यापम टॉपर आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए योगेंद्र साहू क्लासेस ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और सीजी व्यापम टॉप करने वाले योगेंद्र सर सीजीपीएससी और सीजी व्यापम के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu classes app to be the best, learn from the best.
राष्ट्रीय आय में क्या-क्या शामिल नहीं किया जाता। कुल मिला के आप जीडीपी पढ़े, उसके बाद जीएनपी पढ़े, उसके बाद एनएनपी पढ़े, उसके बाद राष्ट्रीय आय पढ़े, उसके बाद प्रति व्यक्ति आय पढ़े। इसमें सब में एक ही चीज बोला, क्या? उत्पादित वस्तु और सेवाओं का अंतिम मूल्य। ठीक है, तो ऐसा चीज इसमें शामिल किया जाता है जिसका उत्पादन हुआ है, जो उत्पादित नहीं है उसको शामिल नहीं किया जाता। ठीक है, तो ऐसी वस्तुओं का मूल्य मध्यवर्गी जो मीडिएटर की वस्तु है, उत्पादन हो चुका है, मैं खरीद लिया, मैं किसी और को बेच रहा हूं, तो मैं क्या हो गया, मीडिएटर वाला काम है, तो ऐसी वस्तुओं का मूल्य शामिल नहीं किया जाएगा। पुरानी वस्तुएं जिनकी गणना पहले हो चुकी है, बताया था ना जीडीपी में जिस साल उत्पादन होता है उसी साल जुड़ता है वो चीज, वो बिके या ना बिके, उत्पादन हुआ मतलब उतने का रोलिंग हो चुका है मार्केट में। ठीक है, तो पुरानी वस्तु जो तीन साल पहले उत्पादन हुई थी वो तो तीन साल पहले उस जीडीपी में जुड़ चुकी है, तो वो इस जीडीपी में नहीं जुड़ेगी। उसके बाद क्या लिखा है, घरेलू सेवा। अब आपकी मम्मी रोटी बना रही है, है ना, तो आप उस रोटी को या उसके घर के काम को आप जीडीपी में बोलोगे शामिल करूंगी तो नहीं होगा। कुछ उत्पादन हो रहा है क्या? तो भैया वो तो सर्विस भी नहीं है। हाँ ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अगला क्या है, ऋण पत्र। पूरे क्या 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 है, बॉन्ड, ऋण पत्र, ये सब क्या है, शामिल नहीं होंगे जीडीपी में, क्योंकि इनसे कुछ उत्पादन हो रहा है क्या? नहीं। ये कुछ बनाए हैं क्या, लोहा, ईटा, पत्थर? नहीं, तो ये भी शामिल नहीं होंगे। उसके बाद ऋण, लिया गया ऋण है, वो तो तुम कर्जा लिए हो, उसको तुम अपनी आय कैसे बोल सकते हो?
समझ रहे हो मेरी बात? तुम कमाए हो क्या कर्जा को? नहीं। कमाने के लिए क्या करना पड़ता है? उत्पादन करना पड़ता है। तो जो ऋण लिए हो वो उत्पादन है क्या? नहीं है, तो वो भी शामिल नहीं होगा। ये समझने वाला चीज है भाई, जो चीज बन रहा है वही शामिल होगा। तो सबसे पहले पुरानी वस्तुएं शामिल नहीं होंगी क्योंकि उसकी गणना पहले मीडिएटर लोग जो बेचते हैं वो भी शामिल नहीं होगा। घरेलू सेवाएं शामिल नहीं होंगी, अंश पत्र, ऋण पत्र ये सब शामिल नहीं होगा। और तुम किसी से कर्जा लिए हो ये भी शामिल नहीं होगा। किसमें? राष्ट्रीय आय की गणना करने में। हस्तांतरण भुगतान, जैसे आपको क्या मिल रहा है? पेंशन। तो पेंशन के लिए उत्पादन करते हैं क्या? पेंशन कब मिलता है? हाँ, वेतन मिलता है उत्पादन के लिए, पेंशन उत्पादन के लिए नहीं मिलता। पेंशन कैसे मिलता है? तुम्हारे ही कमाए पैसे को तुमको बाद में क्या करते हैं? पार्ट पार्ट में देते हैं। पेंशन बोलते हो ना कि सरकार दे रही, तो भैया सरकार काटी भी तो है पीएफ, उसी पैसे को क्या करती है? बाद में देती है। अब क्या करती है सरकार, जितना काट काट के तुम्हारे वेतन से रखे रहती है उसी को एक मुश्त दे देती है, अस्सी लाख, नब्बे लाख, एक करोड़ रुपए, है ना। और पहले कैसे देती थी? उसी को बीस हजार महीना, पंद्रह हजार महीना ऐसा देती थी। तो वो जो तुम्हारा कटा हुआ पैसा है उसको सरकार यूज भी करती थी, उससे विकास भी करती थी, उस पैसे से ब्याज भी कमाती थी और तुमको तुम्हारा पंद्रह बीस हजार महीना देती भी थी। गुड, शाबाश। बता रहा हूं पेंशन का, ठीक है। ये सिर्फ समझने के लिए है। तुमको एक मुश्त देना था, सरकार तुमको देती कितना, मान लो आज के डेट में एक करोड़ रुपए, हजार, दस लाख, दस लाख करोड़, एक करोड़ रुपए तुमको देना था। अब वो एक करोड़ रुपए दी तो सीधा सीधा सरकार का एक करोड़ रुपए कम हो गया, ठीक। वो पैसा तुम क्या कर रहे हो किसी को नहीं पता, ठीक। सरकार तुम्हारा एक करोड़ रुपए रख ली, ठीक है। अब ये एक करोड़ रुपए को सरकार क्या करेगी? यूज करेगी, पुल, नदी, नाला, रोड वोड बनाएगी, पैसे से पैसा कमाएगी, ठीक है। इस एक करोड़ रुपए में अगर तुम बहुत अच्छी नौकरी में थे तो तुमको पच्चीस हजार पेंशन मिलेगा, ठीक है। नहीं तो नॉर्मल जो तृतीय श्रेणी कर्मचारी होते हैं ना, जो कलर क्लर्क होते हैं, उनको बारह से पंद्रह हजार पेंशन मिलता है। लास्ट वेतन रहता है ना, जो आखिरी वेतन, उसका हाफ पेंशन मिलता है। हाँ, किस टाइप का मजदूर?
तो सरकारी रहेगा तब, हाँ, तो उसका मान लो अगर बेसिक पे उसका तीस हजार रुपए है बेसिक, तो उसको पंद्रह मिलेगा, पच्चीस है बेसिक, तो बेसिक भैया बेसिक बहुत कम होता है, ये बात की बात है। हाँ तो होता है, हाँ उसकी वाइफ को आधा का आधा मिलेगा। मैं बोल लूं, माइक लगाया हूं, बोल लूं। पेंशन में जो आदमी नौकरी नौकरी करता है ना, बेस्ट ऑफ my knowledge, उसको उसके बेसिक का आधा मिलता है, और जब वो मर जाता है तो उसकी वाइफ को जितना पति को मिल रहा था उसका आधा मिलता है। ठीक है। अब भैया तुम साठ साल बैसठ साल में रिटायर हुए हो, लिख के ले लो कि तुम पंद्रह बीस साल से ज्यादा नहीं जियोगे, और पंद्रह बीस साल में तुमको बीस बीस हजार भी देगा ना तो नहीं खत्म होने वाला है। ऊपर से ये पैसे का सरकार यूज कर रही है वो अलग। और मोस्टली जो आदमी बहुत सीरियस ड्यूटी करता है, काम में एकदम रमा हुआ होता है, जिसके ज्यादा दोस्त यार नहीं होते, वो रिटायर के बाद ज्यादा सरवाइव भी नहीं कर पाते हैं। ठीक है, वो बहुत जल्दी डेथ कर जाते हैं। इसीलिए रिटायरमेंट होने के पाँच छह साल पहले खूब घूमो, खूब दोस्त यार बनाओ, ताकि आपका जो आठ दस घंटा उधर कंपनी में खटते थे ना, वो टाइम पास हो जाए। नहीं तो आदमी घर में रहे रहे, हाँ, और चलता हुआ गाड़ी को एक साल बंद करके खड़ी कर दो, वो खराब हो जाएगी। तो चलता हुआ शरीर जब रुकता है ना, उसमें बीमारी आना चालू हो जाता है। ठीक है, तो भैया आप लोग एसईसीएल वाले हो ना, फेफड़े में पूरा ये टार्क आपको मार सकता है, बस पूरा। इसीलिए तो एसईसीएल में पैसा भी तो ऐसे ही देता है ना, क्योंकि शरीर खराब हो जाता है। आप जितने भी जहां पे बहुत ज्यादा, जैसे आप कोरबा के पावर प्लांट है, वहां भी शरीर खराब हो जाता है। ठीक है, बीएसपी वालों का भी शरीर पूरा खराब हो जाता है, इतना धूल डस्ट। पुलिस वालों का भी, उनको तो हर पुलिस वालों को मोस्टली बीपी शुगर हो जाता है। क्यों? सोने का टाइम नहीं, खाने का टाइम नहीं, इसीलिए तो इतना हाई वेतन देते हैं भाई। कुल मिला के वो पैसा दे के आपके शरीर को, हाँ, तो इसीलिए तो सरकार को भी पता है, एक पटवारी का पेमेंट ज्यादा नहीं है, लेकिन पटवारी फिर, चलिए समझ में आ गया कहां तक थे। तो ये सब चीजों को क्या किया जाएगा, शामिल नहीं किया जाएगा। जैसे पेंशन हो गया, वजीफा मतलब क्या होता है जी, स्कॉलरशिप, छात्रवृत्ति पूछता है ये वजीफा। स्कॉलरशिप को क्या बोलते हैं, वजीफा। ठीक है।
सिंपल वर्ड में क्यों नहीं लिखते?
ये भैया उनके बुक में लिखा हुआ होगा, ठीक है। उसके बाद विदेशियों से प्राप्त उपहार को भी आप लोग, क्योंकि इसका उत्पादन कहाँ हुआ है, हाँ, तो ये जो वाई लेके गया ना काट के, ये वो है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं राष्ट्रीय आय की गणना के लिए उत्पादन पद्धति और आय पद्धति दोनों का सहारा लिया जाता है। उत्पादन पद्धति मतलब जितने का उत्पादन हुआ, यही लिखा है, और आय पद्धति मतलब उससे जितना पैसा मिलेगा, ठीक है। तो देखते हैं इसके तहत उत्पादन पद्धति, इसके तहत माल और सेवाओं के शुद्ध मूल्य वृद्धि का आकलन किया जाता है। इसका प्रयोग कृषि, वानिकी, पशुपालन आदि में किया जाता है। अगर आप लोग पढ़े होंगे तो अपन तीन क्षेत्र पढ़े थे स्वभाव के अनुसार, ठीक है, और अभी पढ़ रहे हैं क्या, उत्पादन पद्धति। राष्ट्रीय आय की गणना करने के लिए जो पद्धति उत्पाद बनाई जाती है, उत्पादन पद्धति। उत्पादन पद्धति मतलब जिसमें जितने रुपए का माल उत्पादित हुआ हो। तो आपको पता है तृतीय क्षेत्र में कुछ भी उत्पादन, तृतीय क्षेत्र क्या करता है, सेवा देता है। तो इसका उत्पादन पद्धति में आकलन कर पाओगे क्या? नहीं। उत्पादन पद्धति में आकलन किसका होगा? यही लिखा हुआ है, पढ़िए, यही लिखा हुआ है, अरे पढ़ो भाई, है ना। जो चीजें बन रही है, फैक्ट्री कॉस्ट, उसका कौन सी पद्धति से आकलन करेंगे राष्ट्रीय आय में? उत्पादन पद्धति। और जिसके लिए पैसा दे रहे हैं, सेवा के लिए क्या दे रहे हैं? पैसा, ठीक है, तो उसके लिए क्या करेंगे फिर? आय पद्धति, उस सेवा से कितना भी उत्पादन अपने को
माल और सेवाओं के शुद्ध मूल्य, तो सेवाएँ यहाँ पर एक बोले उत्पादन पद्धति।
पढ़ लेते हैं। नीचे वाला भी पढ़ लो, उसमें लिखा है माल और सेवाएँ, नीचे वाले में परिवहन, है ना। देखिए तृतीय क्षेत्र का आकलन किया जाता है आय पद्धति से, और प्राथमिक और द्वितीय क्षेत्र का आकलन किया जाता है। समझ में आ गया, क्योंकि इस पे उत्पादन होना जरूरी है। चलिए आगे देखते हैं।
बाकी आप लोग पढ़िएगा, आपको समझ में आ जाएगा। जीडीपी पढ़ लिए हैं, ठीक। बाकी जीडीपी ये सब तो पढ़ लिए हैं। समय कितना हुआ है? हम्म, आठ बजे में। चलिए आज के लिए इतना ही, जो बचा है वो आप घर से पढ़ के आएँगे। हाँ।